नमस्कार, मैं हूँ मयंक सक्सेना, स्वागत है आपका IndiaNews28 में। आइए बात करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की।
भारत को पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर बनाना है तो स्वावलंबन को अपनाना होगा। महिपाल सिंह, vidisha स्वावलंबी भारत अभियान एवं मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद, विकासखंड vidisha, जिला vidisha के संयुक्त तत्वाधान में उद्यमिता प्रोत्साहन एवं 25 सितंबर से 2 अक्टूबर तक चलने वाले स्वदेशी सप्ताह के अंतर्गत मेरा परिवार स्वदेशी परिवार संकल्प का आयोजन राजमाता विजयाराजे सिंधिया शासकीय कन्या अग्रणी स्नातकोत्तर महाविद्यालय vidisha मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया, जिसमें मुख्य वक्ता के रूप में विभाग संयोजक महिपाल सिंह राजपूत ने कहा कि भारत सरकार एवं राज्य सरकार की अनगिनत जनकल्याणकारी रोजगारमुखी योजनाएँ चल रही है। नए लघु उद्योग को या फिर स्वयं सहायता समूह द्वारा व्यवसाय स्थापना कर स्वावलंबन बनाने के लिए अधिकतम बढ़ावा देना होगा। लिज्जत पापड़ का उदाहरण हम सबके बीच है, कैसे छोटी सी शुरुआत करके आज विश्व में एक बड़ा नाम बन चुका है। काम कोई छोटा बड़ा नहीं होता, विचार बड़ा होना चाहिए। युवा शक्ति नौकरी तलाशने की जगह स्वयं का स्वरोजगार लगाने पर ध्यान दे, नौकरियाँ सीमित है। स्वयं का व्यवसाय स्थापित कर रोजगार सृजन करने का कार्य करने से बेरोजगारी समस्या कम होती चली जाएगी। विशेष अतिथि जिला सह प्रचार प्रमुख शशांक पटवा द्वार विचार रखते हुए कहा कि स्वदेशी जागरण मंच के संस्थापक परम श्रद्धेय दत्तोपंत ठेंगड़ी द्वारा जिस विचार को लेकर मंच का निर्माण किया था, धरातल पर जिला तहसील एवं ग्रामीण अंचलों में भी स्वदेशी विचार के साथ चलने के लिए सभी तत्पर है, जिसकी अलग अपने vidisha जिले में संगठनात्मक एवं विचारिक अन्य सहयोगी संगठनों सहित आज शासन प्रशासन से भी पूर्ण सहयोग मिल रहा है। स्वदेशी वस्तुएँ एवं स्थानीय उत्पाद को अपने दिनचर्या में बाजार से खरीदी करते समय विशेष तौर पर ध्यान रखें कि कोई विदेशी सामग्री तो घरों में नहीं पहुंच रही है। हमारे यहाँ के निर्माण को अधिक महत्व देना से भारत अर्थव्यवस्था में वृद्धि हो सकेगी। वशिष्ठ अतिथि दीपक बौथम समन्वयक जन अभियान परिषद ने अपने उद्बोधन में कहा कि स्वदेशी जागरण मंच की विभाग एवं जिला टोली सदस्य जिस कर्मठता से निरंतर कार्य कर रहे हैं, उसके लिए सभी को साधुवाद देता हूं। स्वदेशी पर विचार रखते हुए सर्वप्रथम बाबा रामदेव जी पतंजलि समूह का उदाहरण देते हुए कैसे योग, आयुर्वेद, अन्य घरेलू उत्पाद अच्छी गुणवत्ता के साथ निर्माण करते हुए भारतवासियों को विदेशी मकड़े जाल से बचने का सराहनीय कार्य ही नहीं अपितु अपने उत्पाद को विदेशों में भी आज विक्रय करते हुए भारत का परचम लहरा रहे। स्वावलंबन की ओर बढ़ता भारत पुस्तक भेंट स्वरूप देते हुए मुख्यमंत्री सामुदायिक नेतृत्व क्षमता विकास पाठ्यक्रम के अंतर्गत स्नातक एवं स्नातकोत्तर के अध्ययन वेत्ता की उपस्थिति के साथ स्वदेशी जागरण मंच के जिला विचार विभाग प्रमुख गौरव सोनी, जिला टोली सदस्य राजेंद्र साहू की कार्यक्रम में उपस्थित रहे थे।
आभार प्रदीप श्रीवास्तव परामर्शदाता जन अभियान परिषद एवं मंच संचालन आशीष काके, जिला कार्यालय प्रभारी, स्वदेशी जागरण मंच vidisha. सैंतीस करोड़ स्टार्टअप का देश नामक पुस्तक लेखक डॉक्टर राजकुमार सैंतीस करोड़ स्टार्टअप का देश नामक पुस्तक लेखक डॉक्टर राजकुमार मित्तल, जैविक उद्यमिता सुश्री नंदिनी श्रीवास्तव एवं प्रदीप श्रीवास्तव द्वारा सौ रुपये मूल्य प्रदान कर खरीदी की गई। संपादक मयंक सक्सेना की रिपोर्ट।